दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे बीकासूल कैप्सूल के बारे में। तो देखिए, ये है becosules capsule B complex forte with vitamin C capsule. ये आपका 25 स्ट्रिप का बॉक्स आता है, जिसमें कि एक बॉक्स में 25 स्ट्रिप 25। ये है becosules capsule B complex forte with vitamin C. ये फाइजर लिमिटेड द्वारा बनाया गया है, जो कि बहुत अच्छी कंपनी है और यह प्रोडक्ट बहुत रनिंग अमाउंट में सेल होता है। नॉर्मल व्यक्ति लगभग इसको ले ही जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज हम बात करते हैं बीकासूल कैप्सूल के बारे में। इसमें vitamin B complex forte with vitamin C. आज हम बात करेंगे इसके लाभ के बारे में तथा यह क्या है, इसका उपयोग का क्या तरीका है, इसकी खुराक के इस्तेमाल के तरीके के बारे में और इसमें मौजूद इंग्रेडिएंट्स के बारे में तथा इसके साइड इफ़ेक्ट और दुष्प्रभाव आदि बहुत कुछ। तो चलिए जानते हैं बीकासूल कैप्सूल के बारे में। यह कैप्सूल और सिरप के रूप में उपलब्ध है। इस दवा का उपयोग vitamin B one, B twelve, C, B three तथा पोषण की कमी के लिए किया जाता है। ये देखिए, इसमें इसके इंग्रेडिएंट्स क्या क्या हैं। इसमें thiamine ten M G, riboflavin ten M G, pyridoxine three M G, vitamin B twelve fifteen M G, niacinamide hundred M G, calcium pantothenate fifty M G, folic acid one point five M G, biotin hundred M G. ये बालों के लिए भी अच्छा होता है क्योंकि बायोटिन ज़्यादातर बालों में यूज होता है। एस्कॉर्बिक एसिड एक सौ पचास एम जी। ये सब इंग्रेडिएंट्स हैं इसके। यह पोषण की कमी के लिए भी उपयोग किया जाता है। ये एक ब्रांडेड मेडिसिन है। इसमें विटामिन बी, इसमें vitamin B complex, vitamin C, calcium मुख्य रूप से होता है। यह जीभ व मुंह के अल्सर के लिए मुख्यतः उपयोग की जाती है। बीकासूल कैप्सूल में यह विटामिन की कमी को पूरा करता है। तो चलिए जानते हैं इसके उपयोग के बारे में। यह शारीरिक कमजोरी, बाल झड़ना, गले व मुंह के छाले, एनीमिया, मांसपेशियों की ऐंठन, पिंपल्स, अल्सर, इंटेस्टाइन में अल्सर तथा पाचन से जुड़े कई अन्य विकारों में मदद करती है। हाई कोलेस्ट्रॉल में भी बीकासूल का उपयोग किया जाता है। बीकासूल गठिया रोग में भी सहायक है। गैस की समस्या को कम करने के लिए बीकासूल का उपयोग किया जाता है। विटामिन बी की पूर्ति के लिए, मुंह के छालों के लिए, स्किन को ठीक रखने के लिए बीकासूल का उपयोग किया जाता है। डायरिया जैसी समस्याओं में भी इसका उपयोग किया जाता है। इम्यूनिटी के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। तो चलिए बात करते हैं अब इसकी खुराक के बारे में। यह कैप्सूल खाने के 30 मिनट बाद पानी के साथ लिया जा सकता है। तो चलिए जानते हैं इसकी खुराक के बारे में। यह कैप्सूल खाने के 30 मिनट बाद पानी के साथ लिया जा सकता है। इसको खाली पेट नहीं लेना चाहिए। तो चलिए बात करते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में। अधिक प्यास लगना, हाई ब्लड प्रेशर, सिर दर्द, चक्कर, त्वचा संबंधी समस्या आदि किसी भी प्रकार की कोई समस्या हो तो डॉक्टर से जरूर संपर्क करें। दोस्तों, यह वीडियो एजुकेशनल पर्पज़ के लिए है। किसी भी दवाई का उपयोग आप अपने चिकित्सक के निर्देशन में ही करें। इस वीडियो को देखने में आपने जो समय दिया उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे यह जानकारी किसी और को भी प्राप्त हो सके। धन्यवाद।